श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि 10 फरवरी से माघ महीने की गुप्त नवरात्रि शुरू हो रही हैं। दोस्तों, पूरे साल में चार नवरात्रि पड़ती हैं, जिसमें से दो गुप्त नवरात्रि होते हैं, जिसमें से गुप्त नवरात्रि में जो पहली गुप्त नवरात्रि पड़ती है वो इसी जनवरी के माघ महीने में पड़ती हैं, जो कि दोस्तों 10 फरवरी से शुरू हो रही हैं। अब दोस्तों, पंडित जी द्वारा बताया गया एक गुप्त नवरात्रि का सबसे बड़ा उपाय है दोस्तों, जो कि नौ नौ फूल वाला उपाय है। अब दोस्तों, इस नौ नौ फूल वाले उपाय को करने से आपकी किसी भी प्रकार की जो मनोकामना होती है वो पूर्ण होती है। आप जिस भी मनोकामना को रखते हुए इस नौ फूल वाले उपाय को करेंगे, आपकी वह मनोकामना ज़रूर पूर्ण होगी। बस दोस्तों, इस उपाय को आपको पहले अच्छे से करना होगा, समझना होगा, उसके बाद ही आप लोगों को इस उपाय को करने का फल मिलेगा, मतलब कि आपकी जो भी मनोकामना होगी वो पूर्ण होगी। तो दोस्तों, हम आपको यहाँ पर एक बात और बता दें कि भाई जो ये उपाय है, ये नौ फूल वाला, ये आप लोगों को इन गुप्त नवरात्रि के पूरे नौ दिन करना है। गुप्त नवरात्रि पूरे नौ दिनों तक चलेंगे, जो कि 10 फरवरी 2024 से शुरू होंगे और 18 फरवरी 2024 तक चलेंगे, ठीक है। तो इन नौ दिनों में आप लोगों को इस उपाय को विशेष रूप से करना है। फिर आप देखिएगा कि अगले जो दिन होंगे वो आपकी सारी मनोकामनाओं को पूर्ण कर देंगे, जिस भी मनोकामना के लिए आप ये नौ फूल वाला उपाय करने वाले होंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम यही नौ फूल वाला उपाय समझेंगे, जो कि आपको इस माघ माह माघ माह के गुप्त नवरात्रि में करना है। तो दोस्तों, सबसे पहली बात ये आती है कि ये नौ फूल वाला उपाय किसको करना है, किस समय करना है और कब से करना है। तो सबसे पहली बात दोस्तों, जिसको भी अपनी किसी भी प्रकार की मनोकामना भगवान शिव जी से पूर्ण करवानी हो, भाई वो ये वाला उपाय कर सकता है, चाहे वो माताएं बहनें हो, चाहे वो कोई घर का बड़ा हो, ठीक है। और अगर बच्चे भी करना चाहें तो भाई वो भी कर सकते हैं, पर उनको ये उपाय पहले समझना होगा, क्योंकि अगर वो उपाय को सही तरीके से नहीं करेंगे तो भाई उपाय काम ही नहीं करेगा, ठीक है। तो कोई भी इस उपाय को कर सकता है जिसको अपनी मनोकामना पूर्ण करवानी हो, और ये उपाय सभी नहीं कर सकते, क्योंकि इस उपाय को करने में थोड़ी आप लोगों को मतलब दिक्कत समस्या आ सकती है। वो क्या समस्या आ सकती है, क्योंकि इस उपाय को पूरे आपको नौ दिनों तक करना है, ठीक है। जिसने कर लिया उसकी मनोकामना तो भाई ज़रूर पूर्ण होगी। अब दोस्तों, हम समझते हैं कि इस उपाय में आपको करना क्या है, किस समय करना है। तो देखो, इस उपाय को जो, को जो करने का समय है ये मुख्य रूप से सुबह का समय है, ठीक है। कोई व्यक्ति अगर किसी कारणवश सुबह ना कर पाए तो भाई वो इस उपाय को शाम के समय भी कर सकता है, है ना। तो अब हम जानते हैं कि इस उपाय में आपको फूल कौन से लेने हैं। तो देखो, आप लोगों को ऐसे फूल लेने हैं जो भगवान शिव जी पर समर्पित होते हों। भगवान शिव जी पर जो भी फूल समर्पित होते हों उनमें से कोई भी एक ऐसा फूल आप लोग चुन लेना जो आपको नौ दिनों तक ज़्यादा मात्रा में मिल सके। मतलब दस फरवरी से लेकर अट्ठारह फरवरी तक आप लोगों को वो वाला फूल ज़्यादा मात्रा में मिल सके, क्योंकि इस उपाय में जो आपने पहले दिन एक फूल मतलब मतलब सेलेक्ट कर लिया वही आप लोगों को नौ दिनों तक उपयोग में लेना है, है ना। जैसे कि उदाहरण के लिए हम लोगों ने कनेर का फूल ले लिया, तो पहले दिन जब हम नौ कनेर के फूल लेंगे तो भाई यही कनेर के फूल हमें ज़्यादा मात्रा में जो है पूरे नौ दिनों तक मिलने चाहिए। ऐसे आप लोगों को फूल देखने, ठीक ठीक है। चाहे वो गुलाब का हो, चाहे वो सफ़ेद फूल हो, चाहे आप खरीद कर भी लाएँ तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बस आपको नौ दिनों तक वह फूल आसानी से मिल जाए, इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा, है ना।
तो करना क्या है दोस्तों, गुप्त नवरात्रि का जो पहला दिन है, मतलब 10 फरवरी का जो दिन है, इस दिन से आप लोगों को ये वाला उपाय करना शुरू करना है। तो पहले दिन आप लोगों को नौ फूल लेकर आने हैं। आपको जो फूल ज़्यादा मात्रा में मिल जाए, जो भगवान शिव जी पर समर्पित होते हों, वो फूल चुनना। हम आपको कनेर के फूल का बता रहे हैं, ठीक है, क्योंकि कनेर के फूल भी अगर आप लोग लेते हैं तो ये आपको ज़्यादा मात्रा में आसानी से मिल जाएंगे, क्योंकि इसका पेड़ जहाँ पर भी लगा होता है उसमें ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में फूल आते रहते हैं, है ना। तो भैया आपको क्या करना है, नौ कनेर के फूल लेना है गुप्त नवरात्र के पहले दिन, मतलब दस फरवरी को, ठीक है। नौ कनेर के फूल आप लोगों ने तैयार कर लिया, आप लोगों ने पहले से तोड़ कर लेकर आ गए। इसके साथ में दोस्तों एक आपको दीपक भी तैयार करना है। किस चीज़ का दीपक तैयार करोगे? ये दीपक आप तैयार करोगे आटे का, ठीक है, एक मीडियम साइज़ का दीपक, उसके अंदर रखोगे गोल बाती और इसके अंदर डालोगे शुद्ध देसी गाय का घी। क्या डालोगे? शुद्ध देसी गाय का घी और गोल पत्ती का ये दीपक जलाएगा, क्योंकि भगवान शिव जी के लिए हम ये वाला उपाय कर रहे हैं, मतलब गुप्त नवरात्रि में कर रहे हैं, है ना। तो भाई करना क्या है इस उपाय में, नौ कनेर के फूल आपके पास तैयार हैं, साथ ही में एक दीपक भी तैयार है और प्रातःकाल सुबह सुबह मुख्य रूप से ये वाला उपाय करना है। पर किसी कारणवश अगर सुबह आप लोग ना कर पा रहे हो तो भाई शाम के समय प्रदोष काल में भी आप इस उपाय को कर सकते हो। पर इस बात का ध्यान रखना कि सुबह अगर इस उपाय को कर रहे हो तो पूरे नौ दिनों तक सुबह ही आपको इस उपाय करना है और शाम के समय प्रदोष काल में कर रहे हो तो भाई पूरे नौ दिनों तक शाम के समय प्रदोष काल में ही आप लोगों को ये वाला उपाय करना है। इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। तो आपको करना क्या है, आपके पास नौ कनेर के फूल हैं, आपने दीपक भी तैयार कर लिया है, है ना। अब भाई आपको क्या करना है, सुबह सुबह प्रातःकाल भगवान शिव जी के मंदिर पहुंचना है। देखो इस उपाय के अलावा आप भगवान शिव जी की पूजन अर्चना के लिए जो भी सामग्री लेकर जाना चाहो वो लेकर जा सकते हो, जैसे कि एक लोटा जल, बेलपत्र, फूल वगैरह जो भी चीज़ है वो आप लेकर जा सकते हो। बस नौ फूल और दीपक वो उपाय का अलग रखना है ना। शिव जी के मंदिर पहुंचना, पहले आप अपनी पूजन अर्चना कर लेना, मतलब शिव जी पर जल चढ़ाना है, बेलपत्र फूल वगैरह चढ़ाना है, वो सारी चीज़ें आप लोग समर्पित कर देना, मतलब भगवान शिव जी की पहले पूजन अर्चना कर लेना। पूजन अर्चना जैसे ही हो जाए उसके बाद आप भगवान शिव जी की शिवलिंग के पास में आना और भगवान शिव जी के लिए ये नौ फूल वाला उपाय करना है ना। तो करना क्या है दोस्तों, सबसे पहले आप लोगों को अपने जो दीपक आप तैयार करके लेकर आए हो अपने घर से, इसे घर से जला कर नहीं लाना है, इसे मंदिर में ही आकर जलाना है और अपनी ही माचिस से जलाना है, मंदिर की माचिस से नहीं जलाना है, इस बात का भी ध्यान रखना है ना। तो अपने घर से ही माचिस लाना, उस माचिस से इस, इस दीपक को मंदिर में ही बैठकर जलाना। इस दीपक को भगवान की आरती करके या भगवान के सामने शिवलिंग के पास में ऐसे ही भगवान शिव जी का नाम लेते हुए आप लोग रख देना, ठीक है। थोड़ी इतनी दूरी बनाकर रखना उस दीपक को कि भाई भगवान शिव जी को आँच ना लगे। इस दीपक को जलाने के बाद, इस दीपक को भगवान शिव जी के पास में रखने के बाद अपने वह नौ कनेर के फूल आप लोग निकाल लो। इन नौ कनेर के फूलों को आपको चढ़ाना है भगवान शिव जी की शिवलिंग के ऊपर, वो भी अपनी वो मनोकामना करते हुए जिस मनोकामना के लिए आप अपना ये वाला उपाय कर रहे हो, है ना। इस बात का ध्यान रखना कि पहले दिन विशेष रूप से आपको अपनी मनोकामना फूलों को समर्पित करते समय बोलनी है। अब फूल को भी कैसे समर्पित करोगे, क्या हमें नौ कनेर के फूल एक साथ समर्पित करने हैं या एक एक करके समर्पित करने हैं? तो आपके पास दोनों तरीके हैं, आप चाहे तो एक एक करके भी समर्पित कर सकते हैं श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलते हुए पूरे नौ फूल भगवान शिव जी की शिवलिंग के ऊपर, या तो एक साथ भी समर्पित कर सकते हैं, एक एक करके भी समर्पित कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो ये आपको बात आ गई पहले दिन की बात समझ में, है ना। और शाम के समय कर रहे हो तो भाई शाम के समय आपको जल लेकर जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप मात्र ये उपाय करने के लिए शाम के समय जा सकते हैं, ठीक है। और ये उपाय नवरात्रि के पहले दिन से ही शुरू होगा, इस बात का भी ध्यान रखना है ना। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा ये पहले दिन का काम हो गया। हमने आपको बोला कि ये उपाय पूरे नौ दिनों तक चलने वाला है, तो भाई पूरे नौ दिनों तक हमें ये उपाय कैसे कैसे करना है अब वो समझो। तो देखो पहले दिन आपने क्या किया, नौ कनेर के फूल लाए, या जो भी आप भगवान शिव जी पर फूल चढ़ाने वाले हो, या जो आपको नौ दिनों तक ज़्यादा मात्रा में फूल मिलने वाले हैं, जो आपने लिया हो फूल, भाई वही फूल आप लोगों को, जो फूल आप पहले दिन इस्तेमाल कर रहे हो वही फूल आपको पूरे नौ दिनों तक इस्तेमाल करना है, ठीक है। तो पहले दिन आपने नौ फूल चढ़ाए भगवान शिव जी पर, अपना दीपक लगाया, भगवान से प्रार्थना कर ली, उनसे आशीर्वाद ले लिया और अपने घर पर आ गए, ठीक है। ये पहले दिन की गुप्त नवरात्रि का आपका उपाय पूरा हो गया। अब दूसरे दिन आपको क्या करना है, जो फूल आप पहले दिन लेकर गए थे वही फूल आपको दूसरे दिन भी लेना है, मतलब तोड़ कर लाना है, जहाँ से आप लेकर आए थे वहीं से लेकर आना है, ठीक है। मतलब जहाँ से भी आपको मिल रहा हो वहाँ से लेकर आना है। बस पहले दिन जो आप नौ फूल लेकर गए थे, बस गुप्त नवरात्रि के जो दूसरा दिन होगा उस दिन यही फूल डबल हो जाएंगे, मतलब नौ से सीधा नौ और जुड़ जाएंगे तो वो अट्ठारह फूल हो जाएंगे। कितने हो जाएंगे? अट्ठारह फूल। तो वही अट्ठारह फूल आप लोगों को लेना है, एक घी का दीपक तैयार करना है, भगवान शिव जी के मंदिर पहुंचना है, दीपक लगाना है भगवान शिव जी के लिए, और ये अट्ठारह फूल भगवान शिव जी की शिवलिंग के ऊपर समर्पित कर देना है। एक एक करके भी चढ़ा सकते हो, एक साथ भी चढ़ा सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। विशेष रूप से पहले दिन मनोकामना बोलना ज़रूरी है, ज़रूरी नहीं कि आप हर दिन मनोकामना बोलो, बस हाँ ऐसे मन में भाव रखकर आप भगवान से प्रार्थना ज़रूर कर सकते हो कि भगवान हमारी ये मनोकामना है, आप इसे ज़रूर पूर्ण कीजिएगा, है ना। तो भाई दूसरे दिन आप लोगों ने क्या किया कि अट्ठारह फूल चढ़ाए, मतलब पहले दिन नौ चढ़ाए तो नौ में नौ और जोड़ दिए तो अट्ठारह हो गए, है ना। अब बात करते हैं तीसरे दिन की। तो दोस्तों जैसे ही तीसरा दिन आएगा तो आप अपने इन अट्ठारह फूलों में नौ फूल और जोड़ देना, मतलब कितने हो गए, सत्ताईस फूल हो गए, ठीक है। तो भाई आपको क्या करना है कि तीसरा जो दिन होगा, तीसरे दिन वही फूल जो आप पहले दूसरे दिन चढ़ाए हो वही फूल आप लोगों को सत्ताईस लेकर आना है, ठीक है। मतलब सत्ताईस मात्रा में लेकर आने हैं और अपने साथ एक घी का दीपक भी वापस से आटे का तैयार करके रख लेना है ना। तो भगवान शिव जी के मंदिर पहुंचना है, अपना दीपक जलाना है। दीपक जलाने के बाद वह जो सत्ताईस फूल आप लोग लेकर गए हुए हो भाई वह सत्ताईस फूल भी आपको भगवान शिव जी की शिवलिंग के ऊपर चढ़ा देना है। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को कुछ इस तरीके से ये सत्ताईस जो फूल हैं ये भगवान शिव जी पर चढ़ा देना है। उसके बाद में ये तीन दिन के आपके काम हो गए। अब भाई जो चौथा दिन होगा गुप्त नवरात्रि का, उस दिन आप लोग कितने फूल चढ़ाओगे, इन्हीं सत्ताईस फूल में नौ फूल और जोड़ दोगे, कितने हो जाएंगे, छत्तीस फूल हो जाएंगे। तो भाई जो आपने तीनों तक फूल चढ़ाए हैं वही फूल आप लोगों को छत्तीस मात्रा में चौथे दिन लेना है गुप्त नवरात्रि के, और ये मतलब छत्तीस फूल लेकर साथ में घी का दीपक लेकर भगवान शिव जी के मंदिर पहुंचना है, दीपक लगाना है और ये छत्तीस फूल आपको भगवान शिव जी की शिवलिंग के ऊपर समर्पित करना और भगवान से प्रार्थना करके वापस से अपने घर पर आ जाना है, ठीक है। मतलब आप लोग समझे कि जो हमारे नवरात्रि के नौ दिन चल रहे हैं, गुप्त नवरात्रि के नौ दिन चल रहे हैं, इनमें हमें हर दिन बस जो फूल हमने पहले दिन लिया है उन्हीं फूलों में नौ नौ फूल और बढ़ाते जाने हैं। मतलब नौ का जो पहाड़ा होता है ना, नौ का जो टेबल होता है, उसके हिसाब से आप लोगों को फूल लेकर जाने हैं। जैसे कि पहले दिन नौ लेकर गए, दूसरे दिन अठारह, तीसरे दिन सत्ताईस और चौथे दिन छत्तीस, है ना। इसी प्रकार से आपको हर दिन नौ नौ फूल बढ़ाते जाने हैं। और जैसे ही गुप्त नवरात्रि का नवा दिन आएगा, मतलब आपने चौथे दिन छत्तीस चढ़ाए, फिर पाँचवें दिन नौ और बढ़ा दी, छठवें दिन नौ और बढ़ा दिए, सातवें दिन नौ और बढ़ा दिए, आठवें दिन नौ और बढ़ा दिया। अब जैसे ही गुप्त नवरात्रि का नवा दिन आएगा, मतलब कि अट्ठारह फरवरी का दिन आएगा, तो भाई उस दिन कुल मिलाकर कितने फूल हो जाएंगे? कुल मिलाकर इक्यासी फूल हो जाएंगे, इक्यासी फूल हो जाएंगे। तो भाई जो फूल आपने पहले दिन लिया था वही फूल आप लोग अभी तक ला रहे हो, तो भाई नवे दिन जो आप लोग इक्यासी फूल लेकर आओगे, मतलब जो फूल आप अभी तक लेकर आ रहे हो वही इक्यासी की मात्रा में वह फूल लेकर आओगे। साथ ही में अपना घी का दीपक भी लेकर आओगे और इन दीपक को मतलब पहले भगवान शिव जी के मंदिर में पहुंचोगे, दीपक को यहाँ पर प्रज्वलित करोगे और अपने वह इक्यासी फूल, इक्यासी फूल जो आप लोग लेकर आए हो ये भगवान शिव जी पर समर्पित करोगे, ठीक है। दोस्तों जो आखिरी वाला दिन होगा, मतलब गुप्त नवरात्रि का नवा दिन होगा, अट्ठारह फरवरी का दिन होगा, इस दिन जो आप भगवान शिव जी के ऊपर जैसे ही मतलब उनके लिए दीपक लगाओगे और ये इक्यासी फूल भगवान शिव जी की शिवलिंग के ऊपर समर्पित करोगे, तो आपको भगवान से अपनी वह मनोकामना वापस से एक बार और बोलनी है, विशेष रूप से अपने मन ही मन में या भगवान जी से के सामने बैठकर ज़रूर बोलनी है जिस मनोकामना के लिए आप यह वाला उपाय कर रहे हो। विशेष रूप से इस उपाय का जो गुप्त नवरात्रि का जो पहला दिन होगा उस दिन आपको अपनी मनोकामना बोलनी है और एक मनोकामना मतलब गुप्त नवरात्रि के आखिरी दिन, मतलब मनोकामना आपकी एक ही होगी, ठीक है। पर विशेष रूप से आपको भगवान शिव जी से जो आप मांगना चाह रहे हो, जिस मनोकामना के लिए आप ये वाला उपाय कर रहे हो, वह मनोकामना गुप्त नवरात्रि के पहले दिन बोलना है और विशेष रूप से आखिरी या नवे दिन आप लोगों को इक्यासी फूल चढ़ाने के बाद भगवान शिव जी से ज़रूर बोलना है, ताकि उन तक आपकी वह मनोकामना पहुँचे जिस मनोकामना के लिए आप लोग यह वाला उपाय कर रहे हो, ठीक है। तो दोस्तों बस जैसे ही आप लोग नवे दिन दीपक लगाकर मतलब पूरे जो है इक्यासी फूल चढ़ाकर मतलब चढ़ा देते हो, भगवान से प्रार्थना कर लेते हो, मनोकामना बोल देते हो, आपका ये उपाय पूर्ण हो जाता है, ठीक है। बस इस उपाय को करने के बाद आप थोड़े दिन इंतज़ार करना, आपकी वह मनोकामना धीरे धीरे करके पूर्ण होना शुरू हो जाएगी अगर आपने इस उपाय को पूरे मन और पूरे विश्वास से किया होगा और सही तरीके से किया होगा, है ना। तो दोस्तों अब आप समझे कि इस उपाय को करने में क्या आपको मुश्किलें आ सकती है। बस यही मुश्किल आ सकती है और कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बस आपको ध्यान ये रखना है कि आपको फूल वही चुनना है जिस फूल को आप लोग नौ दिनों तक ज़्यादा मात्रा में ले सको, खरीद सको या कहीं से तोड़ कर ला सको, क्योंकि अगर आप लोगों ने फूल बदले तो भाई फिर उपाय काम ही नहीं करेगा, ठीक है। जैसे कि पहले दिन आपने कोई सी और फूल ले ली, गुलाब का फूल ले लिया, दूसरे दिन से आपने सफ़ेद फूल ले लिया, ऐसा नहीं चलेगा। पहले दिन सफ़ेद फूल लिया है तो पूरे नौ दिन तक सफ़ेद फूल इस्तेमाल करना है। पहले दिन कनेर का फूल लिया है तो भाई पूरे नौ दिनों तक कनेर का फूल ही आप लोगों को इस्तेमाल करना है और भगवान से अपनी मनोकामना बोलना है, उनसे प्रार्थना करना है, आपकी वह मनोकामना ज़रूर पूर्ण होगी जिसके लिए आप लोग यह वाला उपाय कर रहे हैं, ठीक है। अब दोस्तों बच्चों को ये उपाय करने में ज़रूर दिक्कत समस्या आ सकती है क्योंकि उन्हें शायद ये उपाय पूरा अच्छे से समझ ना आए, बट हाँ बड़े लोग तो इस उपाय को अच्छे से कर ही सकते हैं। और इस गुप्त नवरात्रि का महत्व भी बहुत ही बड़ा होता है। जिस तरीके से ही गुप्त नवरात्रि के नौ दिन होते हैं, आपकी जो भी मनोकामना होती है उसका फल भी आप लोगों को बहुत ही गुप्त तरीके से मिल जाता है और किसी को पता भी नहीं चलता है। साथ ही में आपकी जो भी मनोकामना होती है वो पूर्ण भी ज़रूर हो जाती है। अब दोस्तों यहाँ पर एक बहुत बड़ा प्रश्न ये भी है कि जो हम दीपक पूरे नौ दिनों तक एक एक लेकर जाएंगे वो दीपक मिट्टी का नहीं ले सकते क्या? तो दोस्तों ले सकते हो, पर हर दिन आप लोग नया मिट्टी का दीपक कहाँ से लाओगे? तो इससे अच्छा यही है कि आप प्रतिदिन एक आटे का थोड़ा सा छोटा सा मीडियम साइज़ का दीपक बनाकर इस उपाय को करने के लिए लेकर चले जाओ, तो ये ज़्यादा अच्छी बात हो जाती है, ठीक है। और इस उपाय को सुबह कर रहे हो पहले दिन से तो सुबह ही पूरे नौ दिनों तक करना, और शाम के समय प्रदोष काल में कर रहे हो लगभग छः से सात के बीच में या सात से आठ के बीच में, तो भाई आप लोग उस समय करना, ठीक है। पर एक नियम के साथ इस वाले उपाय को करना, आपको इस उपाय को करने का फल ज़रूर मिलेगा। बाकी दोस्तों इस उपाय करने में आपको कोई भी दिक्कत, समस्या, परेशानी आती है, आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। हमारे व्हाट्सएप चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही में दोस्तों हमारी वेबसाइट भोलेनाथ भक्ति डॉट कॉम पर जाकर भी आप ये सारी जानकारी और उपायों को।